LM technical में आप सभी का स्वागत है। देखो दोस्तों, आज हम ऐसी भर्ती के बारे में आपको बताने वाले हैं जिसमें आपका बिना फिजिकल के आपकी यह भर्ती होगी। अगर आपकी हाइट नहीं है तभी भी अप्लाई कर सकते हो, चेस्ट नहीं है तभी भी अप्लाई कर सकते हो, रनिंग करना नहीं आता है तभी भी आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हो। किस भर्ती का हम बात कर रहे हैं आपको बता दें, Delhi Police MTS civilian नई भर्ती 2024 की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, जो कि आपकी आगामी भर्ती रहेगी। कब से आपका फॉर्म अप्लाई होना शुरू होगा सारा कुछ डिटेल आपको यहाँ पे समझाएंगे। बिना हाइट आप यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर सकते हो, क्योंकि कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनका हाइट बहुत कम है, वो सोचते हैं कि हम किसी भर्ती में फॉर्म अप्लाई कर दें हमें नौकरी मिल जाए, तो आपके लिए बेस्ट चांस रहेगा। आप लोगों के लिए best best very very important video आपके लिए रहने वाला है। वीडियो के स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा, पूरा चयन प्रक्रिया आपको बताएंगे किस बेस पे आपका यहाँ पे सिलेक्शन होता है, कब ये भर्ती आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। चाहे आप लड़के कैंडिडेट वीडियो देख रहे हो, चाहे आप लड़कियां कैंडिडेट देख रहे हो, ऑल इंडिया आपकी ये भर्ती रहती है। ऐसा नहीं है कि दिल्ली वाले ही फॉर्म अप्लाई करेंगे, ऑल इंडिया आपकी भर्ती रहती है। उसमें कंपटीशन भी सबसे हाई होता है। रीजन आपको बता दें, इसमें हाइट तो मांगा नहीं जाता है, ना ही आपका रनिंग होता है, ना ही आपका यहाँ पे फिजिकल टेस्ट होता है। कहने का मतलब यह है कि फिजिकल आपका होता ही नहीं है। किस बेस पे आपका सिलेक्शन होता है ये भी आपको बताएंगे। इसी कारण से फिजिकल नहीं होता, इसी कारण से, और हाइट इसमें नहीं मांगा गया है, इसी कारण से आपका कंपटीशन सबसे हाई होता है इसमें। क्योंकि जिन बच्चों का हाइट नहीं है तो इस फॉर्म में, इस भर्ती में फॉर्म तो अप्लाई करेंगे ही करेंगे, क्योंकि पुलिस की जॉब है, वर्दी भी आपको यहाँ पे दी जाती है, अच्छा खासा जॉब भी है, सैलरी भी आपको यहाँ पे तीस हजार से लेके इक्कीस हजार सात सौ से लेके छप्पन हजार नौ सौ रुपये पर मंथ आपको सैलरी भी इसमें दी जाती है। ओनली टेंथ पास हो तो आप अप्लाई कर सकते हो, सर्टिफिकेट की कोई जरूरत नहीं है, ओनली टेंथ पास हो तो अप्लाई आप कर सकते हो। पोस्ट आपको बता दें तो 840 आपका यहाँ पे टोटल पोस्ट आपको इस बार देखने को मिलेगा। इससे पहले आपका अपडेट था 888 का, लेकिन आपका 840 पोस्ट आपका आएगा। अब आप लोग ये कमेंट करोगे सर ये इतना कम पोस्ट आ रहा है, तो Delhi Police MTS में आपका बहुत कम ही पोस्ट आता है। दिल्ली पुलिस कांस्टेबल में आपका 8,000, 9,000, 10,000 पोस्ट आता है, लेकिन इस भर्ती में आपका कम ही पोस्ट जारी होता है। पिछली भर्ती आप देख लोगे तो वहाँ भी बहुत कम पोस्ट आपका जारी हुआ था। आपका इतने ही आपको देखने को मिलेगा। जब नोटिफिकेशन फुल जारी होगा तो हो सकता है कि इंक्रीज भी हो सकता है, घट भी सकता है, दोनों में से कुछ भी हो सकता है। जब होगा परिवर्तन तो ऑलरेडी बता देंगे। आयु सीमा भी आपका यहाँ पे अच्छा खासा रखा गया है, एज लिमिट 18 से 27 साल तक आप यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। प्लस ओबीसी कैंडिडेट हो तो आपको यहाँ पे 3 साल की एज में छूट भी दी जाएगी। अगर आप एससी और एसटी कैंडिडेट हो, चाहे महिला हो चाहे पुरुष हो, आप लोग 5 साल की आपको छूट दी जाएगी। और जनरल की एज यहाँ पे 18 से 27 साल ही रहेगी, क्योंकि जनरल को यहाँ पे एज में छूट नहीं दी जाती है। और अदर कंट्रीज फॉर्म अप्लाई करते हो अदर राज्य वाले, तो आपको जनरल से ही फॉर्म अप्लाई करना पड़ेगा। इसको हम पहले आपको क्लियर कर दे रहे हैं। अब आगे आपको समझ बता दें, यहाँ पे post name, category wise post name समझ लीजिए। यहाँ पे आपका पहला पोस्ट आपका धोबी का आता है, चाहो तो अप्लाई कर सकते हो। पोस्ट वाइज आपका यहाँ पे फॉर्म अप्लाई होगा, ऐसा नहीं कि आप ऑनलाइन करा दिए किसी भी पोस्ट में आपका अप्लाई हो जाएगा, ऐसा नहीं है। धोबी अगर आप चाहते हो तो धोबी वाले में अप्लाई कर सकते हो, माली के पोस्ट में चाहते हो तो माली में अप्लाई कर दीजिएगा। कुक का पोस्ट आता है, बढ़ई का पोस्ट आता है, दर्जी का, सफाई वाला मतलब सफाई कर्मचारी का भी आपका यहाँ पे पोस्ट देखने को मिलेगा। अब आप लोग कहोगे इतना सारा पोस्ट क्यों आ रहा है Delhi Police MTS में, तो आपका ये एमटीएस की भर्ती है, एमटीएस में आपका अनेक पोस्ट आता है। ये आपको हम पहले क्लियर कर, क्योंकि आपका ट्रेडमैन का पोस्ट होता है और ट्रेडमैन में आप लोगों को पता होगा कि अनेक पोस्ट आपका यहाँ पे जारी किया जाता है। ये आपको क्लियर हो गया। बिना हाइट, बिना दौड़, बिना फिजिकल आपकी यहाँ पे भर्ती कराई जाएगी। कैसे चयन होगा आगे आपको प्रोसेस बताएंगे। Only tenth pass any board, कहीं से भी आपने पास किया है तो आप अप्लाई यहाँ पे कर सकते हो। परसेंट का कोई इश्यू यहाँ पे नहीं दिया गया है। महिला पुरुष दोनों लोग यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर सकते हो, चाहे आप लड़के कैंडिडेट हो चाहे आप लड़कियां कैंडिडेट हो, आप यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। आपको दिक्कत किसी प्रकार की आपको यहाँ पे नहीं होगी। चैनल से नहीं जुड़े हुए सब्सक्राइब जरूर करिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप जाके ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ पे आपको पल पल की खबर आपको मिलती रहती है, जैसे कि कोई ऑफलाइन भर्ती आती है, कोई ऑनलाइन भर्ती आती है, कोई ब्रेकिंग न्यूज आता है, सारा कुछ अपडेट आपको वहाँ पे मिलता रहता है। जितने भी मेंबर आप जुड़े हो वहाँ पे आप लोगों को पता होगा, वहाँ पे अपडेट मिलता रहता है। जो मेंबर अभी तक नहीं जुड़े हैं आप जाके जुड़ सकते हो। चयन कैसे होगा, सबसे बड़ी बात इसमें है चयन कैसे होगा। फिजिकल तो होता नहीं है, तो चयन आप समझ लीजिए कैसे आपका यहाँ पे सिलेक्शन होगा। पहले आपका यहाँ पे रिटन एग्जाम कराया जाएगा, जो कि आपका लिखित परीक्षा रिटन एग्जाम होगा, ऑनलाइन मोड होगा, सीबीटी मोड होगा, वो नोटिस आएगा तभी हम बता सकते हैं। ये आपको क्लियर हो गया। पहले आपका रिटन एग्जाम, उसके बाद ट्रेड टेस्ट होगा, फिर मेडिकल होगा, फिर डीबी होगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद आपका फाइनल मेरिट जारी करके आपका यहाँ पे ज्वाइनिंग कर लिया जाएगा। अब एग्जाम पैटर्न समझ लीजिए। सिलेबस सौ क्वेश्चन आएगा, सौ नंबर का रहेगा, हर एक क्वेश्चन आपका एक नंबर का रहेगा, नब्बे मिनट टाइम मिलेगा। ये आपको क्लियर हो गया। यहाँ पे रीजनिंग से आपका पच्चीस, मैथ से पच्चीस क्वेश्चन और जनरल अवेयरनेस जीके मिला के आपका पचास क्वेश्चन। साधारण सा आपका यहाँ पे सिलेबस है। अच्छी खासी आपकी नौकरी रहेगी, तैयारी कर लोगे तो हंड्रेड परसेंट आपकी जॉब इसमें लग जाएगी। ज़्यादा कंपटीशन भी नहीं है। किस चीज़ में हम बता रहे हैं, भर्ती में तो कंपटीशन आपका रहेगा, लेकिन आपका सिलेबस जो है बहुत आसान सिलेबस है। ऑलरेडी आप लोग तैयारी तो रीजनिंग का कर ही रहे होगे, अच्छा खासा होगा। रीजनिंग तो हर बच्चों को यहाँ पे नाइन्टी परसेंट बच्चों को ज़्यादा आता है लगाने के लिए। मैथ में कुछ बच्चे कमजोर होंगे, लेकिन आधा से ज़्यादा तो आप लोग लगा ही लेते होंगे। उसके बाद जनरल अवेयरनेस जीके, ज़्यादा आपको स्टडी जो करना है जीके और जनरल अवेयरनेस ही आपको यहाँ पे करना होगा, सबसे ज़्यादा जो आपको पढ़ना होगा। ये आपको क्लियर हो गया। यही आपका जो कम सिलेक्शन कराएगा, यही आपका सिलेबस ही आपका यहाँ पे सिलेक्शन कराएगा। तैयारी अपनी जारी रखिएगा, ये मत सोचिएगा जब भर्ती आएगा तभी मैं यहाँ पे तैयारी शुरू करेंगे, तो आप लोगों की एक गलती है भाई। भर्ती आने से पहले आप तैयारी करोगे तो भर्ती आने के बाद आपको यहाँ पे टाइम नहीं दिया जाता है। हो सकता है कि पंद्रह दिन के अंदर, बीस दिन के अंदर आपका अप्लाई जैसे एंड होगा, वैसे ही आपका यहाँ पे एग्जाम के लिए डेट दे दिया जाए कि आपका एग्जाम इस तारीख से होगा, तो आपकी तैयारी एक से दो महीने में नहीं हो पाएगी भाई मेरे। तैयारी आप अपनी शुरू कर दीजिएगा। ये आपको क्लियर हो गया, एग्जाम पैटर्न भी बता दिया। अब आप लोगों को ये डाउट होगा भर्ती कब आएगी, उससे पहले मैं आपको बता दें सिलेक्शन प्रोसेस में एक पॉइंट आपका यहाँ पे बताया गया है। क्या बताया गया है? ट्रेड टेस्ट। आपका यहाँ पे ट्रेड टेस्ट लिया जाएगा। ट्रेड टेस्ट किस चीज का होगा, जैसे कि यहाँ पे हमने आपको पोस्ट वाइज पूरा नाम बताया, धोबी, माली, कुक, बढ़ई, इसी से रिलेटेड आपका यहाँ पे ट्रेड टेस्ट होगा। जैसे कि मान लीजिए आपने कुक में अप्लाई किया तो कुक में आपका ट्रेड टेस्ट लिया जाएगा, खाना बनाने के लिए कैसे कैसे आपको काटना है, सब्जी, मिर्चा, प्याज, धनिया, जो भी आपको यहाँ पे काटना होगा, आलू मिर्चा सब जो भी आपको काटना होगा, सारा कुछ आपको वहाँ पे करके प्रैक्टिकल आपको दिखाना होगा। वही आपका ट्रेड टेस्ट होगा, जो कि बीस नंबर का आपका ट्रेड टेस्ट होगा। पार्सिंग मान ओनली टेन नंबर।
दस नंबर ले आओगे तो आप पास हो जाओगे। बीस नंबर का आपका यहाँ पे ट्रेड टेस्ट होगा, दस नंबर आपको इजीली लाना है। सारे कैंडिडेट ले आते हैं, ज़्यादा हार्ड आपका फिजिकल यहाँ पे मान लीजिए फिजिकल ही है, ट्रेड टेस्ट आपका ज़्यादा हार्ड नहीं होता है। जब आपका यहाँ पे हाइट ही नहीं मांगा गया है, हाइट नहीं मांगा गया है, चेस्ट नहीं मांगा गया है, रनिंग नहीं हो रहा है, आपका फिजिकल नहीं हो रहा है, कुछ भी तो आपका यहाँ पे नहीं हो रहा है, तो आपका ट्रेड टेस्ट पास करने में आपको किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी। ये आपको क्लियर हो गया। आप लोगों के कमेंट के आधार पे ही हम वीडियो बना के यहाँ पे बता रहे हैं कि सर एक वीडियो ऐसी बना दीजिए बिना हाइट बिना दौड़ की। यही आपकी भर्ती है, बिना हाइट बिना दौड़ की। आसान सा आसान सा सिलेबस है, आसान सिलेक्शन प्रोसेस है, इससे बढ़िया जॉब आपको नहीं मिल सकती है। तैयारी कर लोगे तो हंड्रेड परसेंट आपकी दो हज़ार पच्चीस में आपकी जॉब लग जाएगी। अब बता दें अप्लाई, इसका भी कोई ऑफिशियली डेट नहीं आया, क्योंकि डेट इससे पहले जो बताया गया था कि अक्टूबर माह से आपका अप्लाई होना शुरू होगा, जो कि गूगल का डेटा था। गूगल का डेटा यही था कि अक्टूबर से आपका अप्लाई होना शुरू होगा, लेकिन अभी तक इसका फुल नोटिस देखने को नहीं मिला है। दिल्ली पुलिस की तो फिर से कांस्टेबल की भर्ती फिर आने वाली है, उसका तो नोटिस शॉर्ट में जारी हो चुका था। दिल्ली पुलिस बोर्ड ने वहाँ पे निकाल भी दिया था नोटिस, लेकिन आपका Delhi police MTS civilian की भर्ती का अभी तक कोई नोटिस यहाँ पे जारी नहीं हुआ है। भाई हम आपको पहले यही बता दे रहे हैं, ऐसा नहीं है कि हम आपको हर यूट्यूबर की तरह आपको बता दें कि आपका मान लीजिए पंद्रह अक्टूबर से कह दें हम कि पंद्रह अक्टूबर से आपका अप्लाई होना शुरू हो रहा है, बीस तारीख से आपका बीस अक्टूबर से अप्लाई होना शुरू हो रहा है, ऐसा कुछ हम आपको नहीं बताएंगे। जो अपडेट आएगा तभी हम आपको बता सकते हैं। यही मान के चलिए एक बार दिसंबर तक आपको हो सकता है फुल नोटिस जारी हो जाए, या तो आपका दो हज़ार पच्चीस में आपको ये भर्ती देखने को मिल सकता है, क्योंकि उससे पहले आपका अपडेट कोई भी नहीं है। हम आपको एग्जिट नहीं बता सकते हैं कब आपको देखने को मिलेगा। सिर्फ इतना हम आपको गारंटी के साथ बता सकते हैं कि आपकी ये भर्ती इसी साल दो हज़ार चौबीस में ही देखने को मिल सकता है, चाहे आपको अक्टूबर के बाद ही आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल जाए, चाहे दिसंबर में, कभी भी आपको यहाँ पे नोटिस जारी हो सकता है, क्योंकि ये किसी को नहीं पता रहता है कि आयोग की तरफ से कब आपका यहाँ पे नोटिस जारी होगा। पहले आपका शॉर्ट नोटिस जारी होगा, आप लोगों को बताया जाएगा बच्चों अपनी तैयारी शुरू कर दो, भर्ती आ रही है, इस तारीख से आपका अप्लाई होना शुरू होगा। पहले नोटिस में ही बताया जाएगा, तैयारी आप लोग जारी रखिएगा। जब नोटिस जारी होगा फिर एक डेडिकेटेड वीडियो बना के हम अपलोड कर देंगे, आप लोग देख लीजिएगा। पूरा प्रोसेस हम आपको फिर समझा देंगे, कुछ भी इस भर्ती में परिवर्तन होता है तो। ये आपको क्लियर हो गया। ये था पूरा प्रोसेस, ऑलरेडी हमने आपको बता दिया। कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हो, हम आपको रिप्लाई दे देंगे। चैनल पर नए जुड़े होंगे सब्सक्राइब जरूर।